Israel के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने हमास को लेकर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमास को ध्वस्त कर देंगे। नेतन्याहू का ये बयान इजरायली कैबिनेट की इमरजेंसी मीटिंग के बाद आया, क्योंकि एक आपात बैठक बुलाई गई थी नेतन्याहू की तरफ से और उसके बाद जो बयान सामने आया वो ये कि हमास को हम ध्वस्त कर देंगे। और ये बात वो दोहरा रहे हैं क्योंकि इससे पहले भी वो ये बात कहते आए हैं कि हमास को पूरी तरीके से नष्ट करेंगे। उन्होंने युद्ध की शुरुआत की, लेकिन अब अंत इजरायल करेगा। आज कैबिनेट की ये आपात बैठक बुलाई गई थी। बैठक खत्म होने के बाद दरअसल इस मीटिंग में क्या हुआ वो पता चला और नेतन्याहू ने अपने संकल्प को एक बार फिर से दोहराया कि वो हमास को पूरी तरीके से ध्वस्त कर देंगे। हमास के अंत का काउंटडाउन शुरू हो गया है। इजरायल की सेना हमास के ठिकानों पर कहर बरपा रही है। गजा पट्टी इजरायल के हमलों से कांप रही है। आसमान से बमों की बारिश हो रही है। हमले तेज करने से पहले इजरायली सेना ने एक बार फिर उत्तरी गजा को खाली करने का अल्टीमेटम दिया। करीब 3 घंटे हमले भी रोके और अब इजरायली सेना आतंकियों के अंत के लिए पूरी तरह से जमीनी लड़ाई शुरू कर चुकी है।
ये हमास के आतंकियों के खात्मे का खौफनाक ट्रेलर है। हमास का एक एक ठिकाना इजरायली गोला बारूदों की जद में आ रहा है। तेज धमाकों के साथ आतंकियों का एक एक ठिकाना तबाह हो रहा है। उत्तरी गाजा को खाली करने का इजराइल का अल्टीमेटम भी खत्म हो चुका है और अल्टीमेटम खत्म होने के साथ आतंकियों के अंत का काउंटडाउन भी शुरू हो गया है। इजरायली सेना ने गाजा पर हमले तेज कर दिए हैं। अब तक हमास के 3 टॉप कमांडर अबू मुराद, अली कादी और बिलाल अल केदरा ढेर हो चुके हैं। इजराइल ने पिछले 24 घंटे में हमास के 100 से ज्यादा आतंकी ठिकानों को बर्बाद किया है, जिसमें हमास के मिलिट्री हेडक्वार्टर, आतंकी अड्डे, एंटी टैंक पोस्ट और ऑब्जर्वेशन पोस्ट शामिल हैं। गाजा को घेरने के लिए इजराइल ने 3 ओर से मोर्चा खोल दिया है। जमीनी लड़ाई को और तेज करने की तैयारी है ताकि हमास के आतंकियों की तलाश की जा सके, उनका खात्मा किया जा सके। एक ओर इजराइल गाजा में हमास के खिलाफ अपना अभियान तेज कर रहा है, तो दूसरी ओर हमास भी इन हमलों का मिसाइलों से जवाब दे रहा है।
9 दिन पहले जब आतंकवादी यहां पर आए थे तो उन्होंने सेड्रोट को निशाना बनाया था। यहां पर बेगुनाह लोगों को गोलियों से भून दिया था और आज एक बार फिर सेड्रोट को निशाना बनाया जा रहा है। हमास के रॉकेट लगातार यहां पर गिर रहे हैं इस पूरे क्षेत्र में और इसीलिए यहां की सरकार ने, इजराइल की सरकार ने सेड्रोट से लोगों को सुरक्षित स्थान पर जाने के लिए आदेश दे दिया है। जो लोग अपने आप जा सकते हैं वो अपने आप जा रहे हैं, जो अपने आप नहीं जा सकते सरकार ने उनके लिए इस तरह की बसों का इंतजाम किया है कि इस तरह की बसों में वो यहाँ से निकलकर सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं। स्डेरोट को लगातार हमास के आतंकवादी निशाना बना रहे हैं। आज हमास के आतंकवादी गतिविधि उस घटना के एक हफ्ते बाद, 8 दिन बाद भी यहाँ पर बमबारी लगातार जारी है। यहाँ पर निशाना बनाया जा रहा है। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ पर एक रॉकेट अटैक हुआ भी था और इसीलिए अब यहाँ बसों में लोगों को यहाँ से भेजा जा रहा है।
युद्ध को लेकर मोर्चाबंदी सिर्फ एक और नहीं, गाजा पर कार्रवाई के बीच इजरायली सेना ने सीरिया के अलेप्पो एयरपोर्ट पर बमबारी की, साथ ही लेबनान में हिजबुल्लाह के सैन्य ठिकानों पर भी हमला किया। जवाब में लेबनान की ओर से दागे गए मोर्टार से 3 इजरायली घायल हुए हैं, जिसमें एक की हालत गंभीर बताई जा रही है।
ये शीबा मेरे पीछे जो है द्वार है और जो आप देख सकते हैं ये शीबा जो है ये आखिरी गांव है। कल जो पत्रकारों की हत्या हुई थी इसराइल ने की थी एक मिसाइल दाग के, बिल्कुल मेरे इस पीछे जो पहाड़ आपको दिख रहा है ये फलस्तीन का इलाका और साथ में इसमें लेबनान, दक्षिणी लेबनान का इलाका सटा हुआ है। मैं सुबह 1 घंटे से यहाँ इस पूरे इलाके में हूँ। यहाँ पर भगाया जा रहा है, कोई आम नागरिक नजर नहीं आ रहा है। इतना तनाव यहाँ पर बना हुआ है क्योंकि हिजबुल्लाह का मेन ठिकाना जो है यही इलाका है। ये आप देख लीजिए पहाड़ियां हैं। यहाँ पर इसराइल के लिए मुसीबत यह है कि यहाँ पर कोई भी उनका बाढ़ जो सीमेंट के कंक्रीट वॉल्स उन्होंने लेबनान के दूसरे सीमावर्ती इलाकों में बनाए हैं, इस पहाड़ों पर बनाए नहीं है। मुझे यहाँ पर स्थानीय लोग कह रहे थे कि चरवाहे जाते हैं फलस्तीन में, यहाँ से लेबनान के इस इलाके से वहां पर अपनी भेड़ बकरियां पाल के फिर वापस आ जाते हैं और इसलिए उनमें लड़ाकू भी हिजबुल्लाह के जो है कई सारे जो हैं पहले ही इसराइल के इलाके में घुस चुके हैं, यानी फलस्तीन में घुसे हैं जहां पर इसराइल है।
युद्ध भूमि से आई तस्वीरें गवाही दे रही हैं कि इजराइल अब हमास को खत्म करके ही दम लेगा और इजराइल का इंतकाम हालातों को और भी ज्यादा खतरनाक करेगा, क्योंकि ईरान की ओर से अब खुली चेतावनी आई है कि अगर इजराइल ने गोलाबारी बंद नहीं की तो वो भी युद्ध में दखल देगा और अगर ऐसा हुआ तो ये तय है कि युद्ध का दायरा और बढ़ेगा। तेल अवीव से आशुतोष मिश्रा, गाजा बॉर्डर से गौरव सावंत के साथ लेबनान इजराइल बॉर्डर से अशरफ वानी, aaj tak.
गजा पट्टी पर इजरायल के जमीनी ऑपरेशन को लेकर दुनिया बटी दिख रही है। कई देश हमास आतंकियों के खिलाफ इस कार्रवाई का समर्थन कर रहे हैं तो कई विरोध। इस बीच भारत में भी इजरायल फिलिस्तीन को लेकर सियासी बयानबाजी तेज हो रही है। AIMIM अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने खुलकर फिलिस्तीन का समर्थन किया। गाजा पर हमले को लेकर इजरायली प्रधानमंत्री नेतन्याहू को निशाने पर लिया तो असम के मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा ने कहा कि हमास का पक्ष बोलने वाले हमारे शुभचिंतक नहीं हो सकते।
ये दुनिया जो बड़ी ह्यूमन राइट्स की बात करती है, ये दुनिया जो बड़े फंडामेंटल राइट्स की बात करती है, हुकूक की बात करती है, आज ये बड़े बड़े ममालिक आज खामोश बैठे हैं, गूंगे हो चुके हैं, अंधे बन चुके हैं, बहरे बन चुके हैं कि जिस सरजमीन के पास कुछ नहीं है, आज आपने वहां पर 6 दिन में 6000 बम बरसाए, 1537 लोगों की जानें चली गईं, 500 मासूम बच्चे, 275 खवातीन की मौत और 6612 लोग जख्मी हैं। पीने का पानी नहीं है 20 लाख 21 लाख लोगों के पास।
हमास एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और हमारा देश का यह नीतियां है कि हम विश्व भर में जहां भी टेरर होगा, टेररिज्म होगा, उनका खिलाफ हम लोग आवाज उठाऊंगा। भारत खुद एक टेररिज्म का विक्टिम देश है, तो इसीलिए हमारा हर भारतीय का यह कर्तव्य होता है हमास को कंडेम करना और हमास का खिलाफ आवाज उठाना। जो लोग भी हमास का फेवर में आवाज उठाता है या हमास का पक्ष में बोलता है, वो लोग हमारा देश का शुभचिंतक नहीं है।
मुद्दों का मैदान, तर्कों पर घमासान, किससे किसकी ठनी,
माहौल खराब होगा, जिम्मेदारी लेंगे आप? क्या बताना चाहते हैं इस देश को? तो फिर न्याय की उम्मीदें भी नहीं बनती हैं।
किसने दी किसे पटखनी।
क्या सच है जिसको छिपाने की कोशिश की जाए?
खबरों की दुनिया का सबसे बड़ा अखाड़ा दंगल, देखे मेरे यानी चित्रा त्रिपाठी के साथ रोज शाम 5 बजे सिर्फ आज तक पर।
खुश रहें, आबाद रहें, क्या हमारी क्या तुम्हारी, बैर नहीं किसी से, अपनी सबसे यारी, सारी दुनिया प्यारी, दिखाएंगे सईद अंसारी।